lockdown के दौरान उत्तर प्रदेश के विधायक अमनमणि त्रिपाठी को Badrinath एक पास जारी करने का मामला सामने आया है और ये मामला हाईकोर्ट तक पहुँच गया। मामले में सुनवाई करते हुए नैनीताल हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रमेश रंगनाथन और न्यायाधीश रमेश खुल्बे की खंडपीठ ने याचिकाकर्ता को उन अधिकारियों को याचिका में पक्षकार बनाने के निर्देश दिए हैं, जिनके द्वारा विधायक को lockdown के दौरान पास दिया गया था। दरअसल देहरादून के रहने वाले आलोक ने नैनीताल हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर कर कहा है कि उत्तर प्रदेश के विधायक अमनमणि त्रिपाठी और उनके साथियों को यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ के पिता के कृत्य कर्म के कर्म पर 2 मई से 7 मई तक Badrinath जाने का पास सरकार द्वारा जारी किया गया, जिसमें Uttarakhand के अपर मुख्य सचिव ओम प्रकाश और देहरादून के अपर जिलाधिकारी रामजी शरण के हस्ताक्षर हैं। लेकिन विधायक इस काफिले को Chamoli पुलिस के द्वारा कर्णप्रयाग में रोक लिया। वहीं वापस लौटाए जाने पर विधायक ने पुलिस के साथ अभद्रता की, जिससे इस पूरे मामले की जांच CBI से कराया जाए। और इस खबर पे ज्यादा अपडेट के साथ गौरव जोशी हमारे साथ फोन लाइन पे बने हुए हैं। गौरव, हाईकोर्ट तक पहुँच चुका है ये मामला, अब क्या कुछ ताजा अपडेट निकलकर सामने आ रही है?
जी देखिए पूजा, बहुत चर्चाओं में रहा था बीते दिनों जो जिस तरह विधायक lockdown के दौरान यूपी से Uttarakhand होते हुए Badrinath जाने का प्रयास कर रहे थे और उसमें तमाम राजनीति भी गरमाई थी कि आखिर किस तरह lockdown के दौरान इस विधायक को पास दे दिया गया, जबकि किसी को अपने शहर में भी घूमने का पास नहीं आवंटित किया गया था।
जी।
तो ये, जो देहरादून निवासी आलोक घिल्डियाल हैं, इन्होंने पूरे मामले को हाईकोर्ट में चुनौती दी है। उन्होंने कहा है कि आखिर क्यों और किस तरह विधायक को इस दौरान Badrinath समेत आसपास के धामों में जाने की परमिशन दी थी और जो विधायक और उनके साथ जो उनका पूरी टीम थी उनके द्वारा पुलिस के साथ अभद्रता भी की गई, मारपीट करने पर उतारू हो गए थे।
जी।
तो इस मामले की पूरी CBI जांच कराई जाए, आखिर क्यों विधायक जाना चाह रहे थे और किस तरह उनका आगे का प्लान था। जी पूजा।
जी बिल्कुल गौरव, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।